Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Umre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है आपको 100% क्वालिटी एजुकेशन। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। दोनों पे 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है बढ़िया और शानदार तरीके से। जिसमें मैं बात करूं अगर इंग्लिश मीडियम चैनल की, तो क्लास केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, जिसमें सारे topic wise NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQs, और क्या चाहिए। वहीं मैं हिंदी मीडियम चैनल की बात करूं तो क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, cbse और दिल्ली बोर्ड के अलावा चार स्टेट बोर्ड को और कवर करते हैं, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड, बढ़िया और शानदार तरीके से। मैंने कहा ठीक है सर, क्या दिक्कत है, बढ़िया है, चलने दो। साथ ही साथ अब ये सब तो ठीक है, अब मेरे पास बच्चे सर जी नोट्स दे दीजिए, नोट्स नहीं है हमारे पास सर, सर नोट्स दे दीजिए, नोट्स नहीं है हमारे पास सर, दिक्कत नोट्स की आ रही है। मैंने कहा ओके, नोट्स की दिक्कत आ रही है, नोट्स नहीं है हमारे पास, ये नहीं है, वो नहीं है। तो मैंने कहा भैया ये भी आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, e books and e notes, e books and e notes, ये भी आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आ रही है। आप बस तैयार रहिए सर, आप बस तैयार रहिए। ई बुक्स, ई नोट्स। अच्छा सर मिलेंगे कहां? मैंने कहा भैया डिस्क्रिप्शन में एक बार नीचे तो देखो, देखो ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए, वहां पर एक लिंक मिल जाएगी, सीधे क्लिक करिए और फट से अपने नोट्स उठा लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको ई बुक्स, ई नोट्स दोनों बढ़िया तरीके से और शानदार तरीके से मिल जाएंगे, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं आएगी। तो सर आज क्या लेके आए? <coughs> वही पुराना ncert Exemplar का equilibrium चैप्टर चल रहा था, चैप्टर नंबर सेवन जिसको कहते हैं long answer type questions, जिसमें टाइप सिक्स सर लास्ट है, लास्ट है भाई, लास्ट है। कैसा है? लास्ट है, लास्ट है, बिल्कुल बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होने वाली, एकदम लास्ट है जिसको बढ़िया तरीके से अपन आगे चलाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ठीक है, बिल्कुल एक तरफा। चलिए सर, मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा डन, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस आप लगे रहो पूरे तरीके से। तो मैंने कहा चलो आगे, अब देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51, ठीक है, याद हो तो अपन ने वहां पर 50 पे छोड़ा था, अब अपन आगे आ गए, ठीक है। क्या बोल रहा है? How can you predict the following stages of the reaction by comparing the value of KC and QC।
क्यूसी और केसी को कंपेयर करके आप कैसे बताओगे कि ये चीजें आएगी? Net reaction proceed in the forward direction, मतलब आपकी रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जानी चाहिए। Second, net reaction proceed in backward direction, मतलब बैकवर्ड डायरेक्शन में आनी चाहिए। और no net reaction occur, net reaction occur मतलब rate of forward rate of forward direction जो है, रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन का ज्यादा होना चाहिए एज कंपेयर टू, सॉरी बराबर होना चाहिए बैकवर्ड के। मतलब इनडायरेक्टली ये कह रहा है अगर फॉरवर्ड में जा रहा है तो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन ज्यादा हो रेट ऑफ बैकवर्ड से, इधर पे रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन ज्यादा हो रेट ऑफ फॉरवर्ड से, और इस केस में दोनों सेम हो तो नेट रिएक्शन आपकी क्या हो जाएगी? जीरो। नेट रिएक्शन आपकी क्या हो जाएगी? जीरो। अब इसको कैसे आप लोग क्यूसी और केसी से कंपेयर करेंगे ये आप बता दीजिए। मैंने कहा ठीक है सर अब भी बता देता हूं, क्योंकि हमने क्यूसी और केसी के बीच में तीन रिलेशन पढ़े थे, याद है क्या तुम्हें याद है? हाँ सर हमें याद है ना, कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल। पहले इतना नोट डाउन करो फिर अपन आगे बढ़ते हैं <coughs> और फटाफट खत्म करने की कोशिश करते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली कहीं से कहीं तक। जल्दी देख लो एक बार, जल्दी जल्दी देख लो एक बार, जल्दी मजेदार तरीके से। Done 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 done, पक्का बढ़ू आगे। ये लीजिए सर। तो फिर आप देखो सर, सबसे पहले net reaction proceed in forward direction ना, ठीक है सर। क्यूसी क्या होता है? प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, ठीक है। अगर मान लो सर क्यूसी की वैल्यू कम है, क्यूसी की वैल्यू कम है, मतलब क्यूसी कम है, तो क्यूसी कम होने का रीजन क्या होगा? ये कम होने का रीजन क्या होगा कि सर ऊपर वाला ज्यादा हो, मतलब प्रोडक्ट ज्यादा हो, और आपका रिएक्टेंट कैसा हो, कम हो। अगर आपका रिएक्टेंट कम है, सॉरी रिएक्टेंट आपका, सॉरी उल्टा लिख दिया, उल्टा लिख दिया, उल्टा लिख दिया, उल्टा लिख दिया, क्या उल्टा लिख दिया बताता हूं। अपन को क्यूसी कम चाहिए, कम चाहिए मतलब प्रोडक्ट आपका कम होगा और रिएक्टेंट आपका ज्यादा होगा, क्योंकि हमने पढ़ा है डिनोमिनेटर अगर बड़ा होता है तो वैल्यू छोटी आती है, तभी तो क्यूसी कम आया है। किसके कंपैरिजन में? केसी के कंपैरिजन में। किसके कंपैरिजन में? केसी के कंपैरिजन में। तो अपन ऐसा लिख सकते हैं क्यूसी केसी से कम है, और अगर ये ऐसा हुआ तो क्यूसी कम क्यों है? क्योंकि रिएक्टेंट ज्यादा है। और आप जानते हो सर अगर रिएक्टेंट ज्यादा हुआ, ए बाबा छोड़ेंगे नहीं, वहीं तक मारते हुए आएंगे। अगर रिएक्टेंट ज्यादा हुआ, ए अपने आप कैसे आ गई थी इरेजर, हाँ, अगर रिएक्टेंट की क्वांटिटी ज्यादा है, अगर ये ज्यादा है तो ये कहेगा ए जल्दी जल्दी खत्म कर, जल्दी जल्दी आगे बढ़ा, आगे बढ़ा, आगे बढ़ा, प्रोडक्ट बना, प्रोडक्ट बना। तो भैया किधर जा रही है? आगे जा रहा है। और आगे जाने का ही तो बोला उससे निकाल के बता, आगे का ही तो बोला है फॉरवर्ड डायरेक्शन का निकाल के बता। तो आपकी रिएक्शन कहां जा रही है? फॉरवर्ड। तो इसमें कौन सी कंडीशन लग रही है? जो वाली।
जे वाली, जे वाली कंडीशन लग रही है। कौन सी वाली? जे वाली। और जे वाली कंडीशन में क्या लिखेंगे? जे कंडीशन में लिखोगे कि क्यूसी आपका केसी से छोटू है, क्यूसी आपका केसी से छोटू है, तभी आपकी ये कंडीशन लेजिटिमेट लगेगी, तभी आपकी ये कंडीशन लेजिटिमेट लगेगी और तभी आपका काम हो पाएगा, तभी आपका काम हो पाएगा। मैंने कहा ठीक है सर, आपकी बात मान ली। <coughs> अब देखो बैकवर्ड की बात कर रहा है सर, तो बिल्कुल उल्टा कर दो। अब क्यूसी ज्यादा चाहिए, अब क्यूसी ज्यादा चाहिए, और अगर क्यूसी ज्यादा चाहिए तो पक्की बात है आपका प्रोडक्ट ज्यादा होना चाहिए, तभी तो। और आपका रिएक्टेंट कैसा होना चाहिए? कम होना चाहिए। और अगर रिएक्टेंट कम, भैया किससे कंपेयर कर रहे हैं? केसी से, मतलब क्यूसी केसी से बड़ा होना चाहिए ये। और ये बड़ा कब होगा? जब कौन ज्यादा है? प्रोडक्ट। मतलब अब भैया रिएक्टेंट कम है, कौन ज्यादा है? P product, P product. कौन ज्यादा है? P product. तो भैया वो कहेगा यार देख बराबर करना है, बराबर करना है, बराबर करना है। क्या कहेगा? बराबर करना है, बराबर करना है, बराबर करना है। तो प्रोडक्ट बोलेगा ए मैं बहुत सारा हूँ, जल्दी कन्वर्ट कर, जल्दी रिएक्टेंट में कन्वर्ट कर, जल्दी कन्वर्ट कर रिएक्टेंट में। तो ये देखिए रिएक्शन कहां जा रही है? बैकवर्ड डायरेक्शन में। कहां जा रही है सर? बैकवर्ड डायरेक्शन में। और बैकवर्ड डायरेक्शन में कब जा रही है? जब आपने क्या किया, जब आपने कंडीशन लगाई कि QC is greater than KC, QC is greater than KC, तब आपकी रिएक्शन किधर जा रही है? बैकवर्ड डायरेक्शन में। कहां जा रही है? बैकवर्ड डायरेक्शन में। जल्दी लिख लो, जल्दी लिख लो, जल्दी फटाफट, कोई दिक्कत तो नहीं है, जल्दी लिखो जल्दी, मजा नहीं आएगा नहीं तो, नहीं तो मजा <coughs> नहीं आएगा सर। जल्दी लिखो जल्दी, तेजी में लिखेंगे सर तभी मजा आने वाला है। अब लास्ट आ जाऊं, लास्ट आ जाऊं, ठीक है। तो सर लास्ट तो समझ ही गए। अब क्यूसी एक बार बड़ा हो गया, एक बार छोटा हो गया, तो अब क्या होगा सर? जब दोनों बराबर हो जाए, जब क्यूसी और केसी बराबर हो जाते हैं तो आपकी ये जो लास्ट वाली कंडीशन है ये भी फुलफिल हो जाती है। इस कंडीशन पे आपकी जिस रेट से फॉरवर्ड जा रही है उसी रेट से बैकवर्ड, मतलब forward reaction is equal to backward reaction, forward reaction is equal to backward direction. ये आपको पता होना चाहिए। Rate of forward direction, forward reaction is equal to rate of backward reaction, जिसको अपन कहते हैं no net reaction occurs, no net reaction occurs, no net reaction occurs.
No net reaction occurs. देख लो एक बार, जल्दी देख लो एक बार, तभी मजा आएगा, नहीं तो मजा नहीं आने वाला, बिल्कुल मजा नहीं आने वाला। ठीक है, हो गया। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूरा होता है समाप्त। फर्स्ट क्वेश्चन पूरा होता है आपके सामने समाप्त। जल्दी देख के बताइए, <coughs> जल्दी देख के बताइए, जल्दी। क्लियर हुआ? चलो आगे चल के देख लेते हैं। सर कंपेयर कर लो, सबसे पहला वाला QC is less than KC, दूसरा वाला QC is greater than KC और थर्ड वाला QC is equal to KC। बिल्कुल सर, बिल्कुल, यस, बिल्कुल सही है। एक तरफा, कैसा सर? एक तरफा। ये लीजिए सेकंड क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52, जल्दी देखेंगे क्या बोल रहा है इसमें। देखा सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है? <coughs> कुछ तो अच्छा ही बोल रहा होगा सर, देख लेते हैं क्या बोल रहा है। देखो, on the basis of Le Chatelier's principle explain how temperature and pressure can be adjusted, adjusted to increase the yield of ammonia in the following reaction. हम्म, कि हम अमोनिया कैसे बना सकते हैं। ठीक है सर, तो N2 plus H2 है ना, equilibrium arrow 2NH3, दिख रहा है? N2 plus H2 gives 2NH3। मैंने कहा बिल्कुल सही है। मैंने कहा सर बैलेंस कर लो पहले तो। अच्छा उधर ऑलरेडी बैलेंस ही कर लिया था, ठीक है। अब ये रिएक्शन जो दी है ना अपन को, वो दिए सर आपको कैसी दिए हुए जल्दी बताओ। आपको अमोनिया ही बनाना है, मतलब फॉरवर्ड जाने को ही कह रहा है वो आपसे। और फॉरवर्ड डायरेक्शन में कैसी है रिएक्शन? फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन है नेगेटिव, मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन है एक्सोथर्मिक, मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन में जो रिएक्शन है वो कैसी है सर? एक्सोथर्मिक है। तो सर अगर एक्सोथर्मिक के डायरेक्शन में आपको जाना है, अगर आपको इधर जाना है तभी आपका अमोनिया बनेगा, और इस डायरेक्शन की आपकी रिएक्शन कैसी है? एक्सोथर्मिक। तो एक्सोथर्मिक की फेवरेबल कंडीशन क्या है? तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन की, एक्सोथर्मिक रिएक्शन की फेवरेबल कंडीशन क्या है? एक्सोथर्मिक रिएक्शन की फेवरेबल कंडीशन क्या है? सर हमने पढ़ा था टेम्परेचर बढ़ाते हो तो गुस्सा हो जाता है, तो टेम्परेचर कम, तो sir low temperature will be there. तो टेम्परेचर कैसा होना चाहिए? लो, क्योंकि सर वो खुद हीट निकाल रहा है, और अगर वो हीट निकाल रहा है तो उसको हीट नहीं चाहिए ना, उसको हीट नहीं चाहिए, गुस्सा होता है वो, उसको हीट नहीं चाहिए, <coughs> मना कर रहा है वो, कह रहा है नहीं लेंगे, नहीं लेंगे, <coughs> नहीं लेंगे।
लो टेम्परेचर, ठीक है सर, तो टेम्परेचर की तो बात हो गई, लो टेम्परेचर आ गया, ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है, लो टेम्परेचर आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अगर लो टेम्परेचर आ गया तो सर प्रेशर क्या होगा? सर हमने पढ़ा है कि आपको जाना कहां है, <coughs> यहां अमोनिया। अमोनिया में आपके पास नंबर ऑफ मोल्स कैसे हैं, कम है कि ज्यादा है? नहीं सर, हमारे पास नंबर ऑफ मोल्स यहां पर कम है, रिएक्टेंट में ज्यादा है। तो सर आप प्रेशर को बढ़ाइए, क्योंकि जब आप प्रेशर बढ़ाते हैं तो रिएक्शन उस डायरेक्शन में मूव करती है, रिएक्शन उस डायरेक्शन में मूव करती है जहां पर नंबर ऑफ मोल्स कम होते हैं। ये ले चैटलियर्स प्रिंसिपल था, बताया था कि नहीं बताया था? तो सेकंड पॉइंट जो है आपका वो आ जाएगा क्या sir? High pressure, high pressure. तो सर जी हाई प्रेशर रखिए और लो टेम्परेचर रखिए, आपको अमोनिया ही अमोनिया मिलेगा, आपको अमोनिया ही अमोनिया मिलने वाला है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। भर भर के अमोनिया मिलेगा, कोई नहीं रोक पाएगा, भर भर के अमोनिया मिलेगा, कोई रोक नहीं पाएगा, ये बात मान के चलिए। भर भर के अमोनिया मिलेगा, कोई रोक ही नहीं पाएगा। चलो भैया, मैंने कहा अच्छी बात है। फिर मैंने कहा अच्छी बात है, हमें अमोनिया मिल रहा है भर भर के, तो पक्का ये हो गया हमारा। तो उसने बोला था सर क्या टेम्परेचर क्या प्रेशर होगा, तो लो टेम्परेचर हाई प्रेशर, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछा है, एक और क्वेश्चन पूछा है, क्या पूछा है बताता हूं। What will be the effect of addition of argon to the above reaction mixture at constant volume? क्या लिखा है? What will be the effect of addition of argon, addition of argon at constant volume. Sir जब वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है और तब जब आप ऐड करते हो किसी भी इनर्ट गैस को, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आप आंसर्स पढ़ लीजिए, क्योंकि मैंने सारे <coughs> आंसर्स डिस्क्लोज कर दिए। आ जाओ। According to Le Chatelier's principle, raising the temperature shifts the equilibrium to left and decreases the equilibrium concentration of ammonia since it is an exothermic reaction. तो आप टेम्परेचर कम करिए। इन अनदर वर्ड सुनिएगा, अब प्यार से सुनिए, low temperature and high pressure is favourable for high yield of ammonia. यही लिखा है, लो टेम्परेचर लिखा है क्या नहीं, और हाई प्रेशर लिखा है क्या नहीं? बिल्कुल लिखा है सर, डरने की बात ही नहीं है। And there will be no effect on equilibrium on the addition of argon.
<coughs> तो आप आर्गन को अगर ऐड करते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। बहाड़ में जाए, काय में जाए, बहाड़ में जाए, हमें मतलब ही नहीं है, हमें मतलब ही नहीं है। जल्दी नोट डाउन करिए सर, जल्दी नोट डाउन करिए, भाड़ में जाए हमें मतलब ही नहीं है। फटाफट सेकंड क्वेश्चन भी क्लियर है, सेकंड क्वेश्चन भी क्लियर है, फटाफट स्क्रीनशॉट मारेंगे और फिर अपन आगे की तरफ बढ़ेंगे जल्दी जल्दी जल्दी, <coughs> क्योंकि रुकना नहीं है सर, क्योंकि रुकना नहीं है, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं आने वाली। कर लिया स्क्रीनशॉट, ये लीजिए सर। थर्ड क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 53 निपटाए हम। चलो ये बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा है, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट वाला है। <coughs> कौन सा है? सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट वाला। देखिए, a sparingly soluble salt having general formula ये AX P plus BY और Q minus, ये आपका एक कंपाउंड है, ठीक है। और molar solubility S in equilibrium with its saturated solution, ठीक है भैया। सॉल्युबिलिटी ऐसे equilibrium पे जो भी इसके आयंस रहेंगे, derive a relationship between the solubility and the solubility product for such salt, ठीक है सर। तोड़ो पहले इसको, पहले तोड़ो इसको, ये इसकी स्टेशियोमेट्री होगी नीचे, ये ले लिया अपन ने, है ना, ये ले लिया अपन ने। कोई दिक्कत यहां तक? यहां तक कोई दिक्कत? अच्छा इसको एक बार तोड़ के आप लिख के दिखाओगे कमेंट सेक्शन में, लिखो पहले, पहले तुम ही लिखो तभी मजा आएगा, रुक जाओ, पहले तुम ही लिखो फिर मजा आएगा, नहीं तो मजा नहीं आने वाला। जल्दी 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 तुम ही लिखो, जल्दी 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 फटाफट जल्दी लिखो। लिखा? कुछ तो आया होगा सर। देखो ये नॉर्मल फॉर्मूला नहीं है अपना <coughs> कि भैया A L two O three ये सब, ऊपर चार्जेस भी दे दी, अगर वो चार्जेस इनसे मैच करते तो भी मैं लिखता। यहां पर यही मतलब है कि सर ये जो ए है वो एक्स टाइम है और प्लस पी, इधर पे जो बी है वो वाई टाइम है और माइनस क्यू, दिख रहा है इस तरीके से, ऐसा है ये। और फिर अभी अपन ने देखा सॉल्युबिलिटी की बात, किसकी बात? सॉल्युबिलिटी। इनने कहा मोलार कंसंट्रेशन पे सॉल्युबिलिटी कितनी है, ऐसे। मैंने कहा ठीक है, पहले मान लो इसको जीरो वन ले लेते हैं, ये जीरो ये जीरो, ठीक है। जब हम ये इनिशियल की बात थी, एट equilibrium पे बात करेंगे तो equilibrium पे क्या हो जाएगा सर? मान लो ये एस है लेकिन इसके आगे स्टेशियोमेट्री एक्स है तो ये एक्स एस हो जाएगा और ये हो जाएगा वाई एस, ये हो जाएगा वन माइनस एस। मैंने कहा ठीक है। अब सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट क्या होता है वो बताओ जरा। तो सर सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट होता है के एस पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा सर? सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट क्या हो जाएगा? ये ए प्लस पी की पावर एक्स, ठीक है, बी माइनस क्यू की पावर वाई, ठीक है। अब अगर आप देखो तो इसका कंसंट्रेशन कितना दिया है, एक्स एस की पावर एक्स, ठीक है, और यहां पर वाई एस की पावर वाई, यही होगा। अब इसको और सॉल्व करें तो एक्स की पावर एक्स, वाई की पावर वाई, एस की पावर एक्स, और, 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 और क्या हो जाएगा सर, और एस की पावर वाई, यही होना चाहिए। अब इसको और अच्छे से लिखूं तो फाइनल सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट जो आएगा, देखना ध्यान से सर, x की पावर x तो सिंपल है, y की पावर y भी सिंपल है, बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, तो s x की प्लस y, ये फाइनल आंसर है, ये फाइनल आंसर है सर, चेक कर लो, ये आपका रिलेशन है, ये आपका रिलेशन है, चेक करके बताइए, ये आपका फाइनल रिलेशन होगा, कोई दिक्कत के बिना बात नहीं होगी, ये आपका फाइनल रिलेशन होगा, कोई दिक्कत के बिना बात नहीं होगी। जल्दी जल्दी जल्दी, डन, पक्का, देख लो जल्दी जल्दी देख लो, फिर मजा आएगा। भैया 53 हो गया। अब मुझे पता नहीं है बेटा इसमें कितने क्वेश्चंस हैं, इसमें मेरे को बिल्कुल नहीं पता कि कितने क्वेश्चंस हैं, नहीं तो फिर मैं आपको बताता थोड़ा बहुत भी कि कितने क्वेश्चंस होंगे, कैसे क्या होंगे, इसमें मेरे को पता ही नहीं है बिल्कुल कितने क्वेश्चन है कितने क्वेश्चंस नहीं है। ठीक है, रिलेशन आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं। चलो देखो, इनने भी वही लिखा था कि इसके एक्स मोल हैं, देखो ए एक्स के और ये वाई के वाई मोल्स हैं, ठीक है, डन। अब आ जाओ आगे, क्या बोल रहा है, Write a relationship between delta G and Q and defines the meaning each term. ठीक है भैया, क्या बोल रहा है, Why a reaction proceed forward when Q is, Q is less than K.
and no reaction when Q is equal to K, ये कहना चाह रहा है। ठीक है सर, अब बात को समझना बेटा, थोड़ा कोशिश करना। Q क्या है, K से छोटा है तो K बड़ा है, और हम जानते हैं डेल्टा G क्या होता है, minus two point three zero three R T log K। बिल्कुल K बड़ा है तो K को पॉजिटिव मानो, ये पूरा टर्म पॉजिटिव है, लेकिन सर आगे नेगेटिव लगे होने की वजह से डेल्टा G कैसा आ जाएगा, नेगेटिव, और नेगेटिव का मतलब रिएक्शन कैसी हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस, और स्पॉन्टेनियस हो गई तो डेफिनेटली रिएक्शन कहां जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, इसलिए तो रिएक्शन कहां जाती है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, बस खत्म। अगर स्पॉन्टेनियस हो गई तो भैया आगे ही जाएगी ना, स्पॉन्टेनियस का मतलब ये थोड़ी कि रिवर्स गियर डाल के पीछे चली आएगी, आगे ही जाएगी, तो डेफिनेटली कोई दिक्कत की बात नहीं थी। कितने बढ़िया तरीके से एक्सप्रेशन से आ गया, डेल्टा जी आपका नेगेटिव है और उससे पता चल गया स्पॉन्टेनियस, और स्पॉन्टेनियस से हमें यह बात क्लियर हो गई कि सर जी वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। अब अगर बोले कि Q किसके बराबर हो गया, K के बराबर, तो इस टाइम पे हमारा डेल्टा G हो जाता है जीरो, डेल्टा G हो जाता है हमारा जीरो, और डेल्टा G जीरो मतलब रिएक्शन आ जाती है equilibrium में, और जब equilibrium में आ गई तो इसका मतलब होता है forward reaction is equal to backward reaction, therefore no net reaction, therefore no net reaction, therefore no net reaction, therefore no net reaction. मैंने कहा ठीक है sir, therefore no net reaction, जल्दी देखो, देयरफॉर नो नेट रिएक्शन, कोई दिक्कत, therefore no net reaction, clear है? तो पहला वाला तो क्लियर कर दिया सर, सर पहला वाला तो क्लियर कर दिया। अब अपन इसकी बात पर करेंगे सेकंड वाला। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो पहले वाले का, तो पहले वाले का स्क्रीनशॉट ले लो। ये पहले वाले में ए का फर्स्ट, वैसे यहां लिखा नहीं है लेकिन यहां तक क्या, फिर ये ए का सेकंड, ऐसे ही होते हैं भाई इधर क्वेश्चन सॉल्व, इधर क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व होते हैं, ए का फर्स्ट, ए का सेकंड। अब बात कर रहा है वो बी की, बी में क्या कह रहा है, explain the effect of increase in pressure in terms of reaction quotient for the reaction.
ठीक है सर, अगर आप प्रेशर बढ़ाते हो, इंक्रीज इन प्रेशर, तो रिएक्शन जाती है वहाँ जहाँ पर नंबर ऑफ मोल्स कम हो, जहाँ पर नंबर ऑफ मोल्स कम हो। नंबर ऑफ मोल्स कम का मतलब भी क्या होता है सर? नंबर ऑफ मोल्स का कम होने का मतलब क्या होता है? मतलब वहाँ का वॉल्यूम कम है, बिल्कुल पक्की बात है, वहाँ का वॉल्यूम कम है। और अगर मैं यहाँ से क्यू निकालूं तो क्यू क्या होता है sir? Product upon reactant, product upon reactant, है ना। और अगर मैं आपसे बात करूँ तो भैया प्रोडक्ट में यही है, दो मोल दिख रहा है, और रिएक्टेंट में अगर देखा तो तीन और एक चार मोल, तो मतलब यहाँ का वॉल्यूम कम है, यहाँ का और रिएक्टेंट का वॉल्यूम ज्यादा है, मतलब प्रोडक्ट आपका कम है, प्रोडक्ट आपका कम है और रिएक्टेंट आपका ज्यादा है। अगर रिएक्टेंट ज्यादा मतलब डिनोमिनेटर ज्यादा होगा तो भैया क्यू भी आपका कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा। और अगर क्यू कम हो गया, क्यू कम हो गया, that means Q is less than K, Q is less than K। और क्यू का कम होना और किसके कंपैरिजन में, के के कंपैरिजन में, reaction move in forward direction, reaction move in forward direction, पढ़ा है ना अपन ने, reaction move in forward direction. तो उसने क्यू के टर्म्स में बोला था इसलिए अपन ने निकाला था, नहीं तो अगर ले चैटलियस लगाता तो मैं पहली लाइन में ही आंसर आ जाता। ले चैटलियस में तो आ गया कि फॉरवर्ड जाएगी, लेकिन उसने क्यू के बारे में बात करी इसलिए मैंने बताया कि यहाँ पर वॉल्यूम कम है, प्रोडक्ट का वॉल्यूम कम है, रिएक्टेंट का ज्यादा है, रिएक्टेंट का ज्यादा है मतलब क्यू की वैल्यू कम है, और क्यू कम है मतलब के ज्यादा है, और के ज्यादा है तो भैया रिएक्शन कहाँ जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। <coughs> रिएक्शन कहाँ जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। मैंने कहा बहुत बढ़िया, मैंने कहा बहुत बढ़िया, मैंने कहा बहुत ही बढ़िया। चलो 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 चलो, सही जा रहे हैं अपन। डन डना डन डन, एक तरफा। कैसा सर? एक तरफा, बढ़िया, एक नंबर, बोले तो झकास। ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो। लिया? क्या बोल रहा है? Delta G, delta G plus R T, delta G change in free energy as the reaction proceed, standard free energy change, reaction quotient होता है गैस कांस्टेंट, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, ये फॉर्मूला हो जाता है। क्यू छोटा है के से, डेल्टा जी नेगेटिव होगा, यही मैंने बताया था। Reaction proceed in the forward direction, पक्की बात है। इफ दोनों बराबर हैं तो डेल्टा जी जीरो है, no net reaction, no net reaction. Hint, next relate Q with concentration of CO2 और H2O। H2 is a view to reduce volume, volume कम है क्योंकि प्रेशर इंक्रीज्ड है, तो show that Q is less than K, hence the reaction proceed in forward direction. उसने हिंट बोला था, मैंने यही किया है, तो मैंने क्यू को शो कर दिया कि भैया वो के से कम है और रिएक्शन कहां जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। जल्दी देखो, जल्दी देखो, जल्दी जल्दी देखो, हो गया? ओह, मुझे लगा था एक आध क्वेश्चन और होगा, तो वाइंड अप हो गया, मोए मोए हो गया। क्या हो गया सर? मोए मोए हो गया। ठीक है, अब वाइंड अप हो गया तो हो गया, मतलब equilibrium <coughs> फिनिश, <coughs> पूरा equilibrium फिनिश। क्या कर सकते हैं अब भैया? छोटा था तो था, है ना, बड़ा होता तो ठीक था, अब बड़ा नहीं था तो अपन क्या कर सकते हैं? बड़ा नहीं था तो अपन क्या कर सकते हैं भैया? छोटा था तो था, आप क्या कर सकते हैं? अगर बड़ा होता तो अच्छा काम होता, नहीं होता तो नहीं होता। ठीक है सर, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात सुनो पहले यहां पे, अगर किसी क्वेश्चन में दिक्कत आई हो या equilibrium में टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4, टाइप 5 और टाइप 6 किसी में भी प्रॉब्लम हो, लिखो, लिखे जो खत, खत नहीं लिखने आपको, सिर्फ कमेंट सेक्शन में लिखना है। इतने में मैं देख लूंगा, इतने में मैं कर लूंगा, इतने में मैं संतुष्ट हूं, इतने में मैं बढ़िया हूं। <coughs> बात समझ में आई है? तो भाई इस चीज को समझो, और अगर आप नहीं समझ रहे हैं तो फिर मेरे साथ मेरे को दिक्कत बहुत ज्यादा हो जाएगी, इसीलिए आपका समझना अति आवश्यक है। क्या है सर? अति आवश्यक है। ठीक है, डन। तो चलिए सर, आप चलिए एक चीज और, अगर किसी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज कर लीजिएगा, जिससे आपको सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स और लाइव लेक्चर्स टाइमली मिलते जाएंगे बढ़िया तरीके से। और सर इतनी मेहनत हो रही है तो भाई उम्मीद करता हूं लाइक और शेयर दबा के करेंगे, कोई नहीं छोड़ेगा, फोड़ देंगे एकदम। 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है आपको, <coughs> वो भी 100% फ्री। कोई चार्ज है क्या? नहीं सर, कोई चार्ज नहीं लेते। और रेगुलरली 11th और 12th के recorded as well as live lectures सब करवा रहा हूं, लाइव सेशंस तक ले रहा हूं। और मैं अकेला नहीं, हर टीचर लगा हुआ है, बस आपको काम करना है। क्या करना है? काम करना है। ठीक है सर, आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। अगर इंग्लिश मीडियम की बात करूं तो cbse और दिल्ली बोर्ड दोनों करवाए जाते हैं। वहीं हिंदी मीडियम में इनके अलावा Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड, इसको भी कवर करते हैं अच्छे और शानदार तरीके से। इतना ही नहीं है, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स, इसके तो क्या ही कहने, अलग ले ला ये तो। और दूसरा स्पोकन इंग्लिश, ये सब आपको मिलता है सर, बस आपको लगे रहना है, बस आपको बने रहना है, बिल्कुल शानदार और मजेदार तरीके से। तो सर कल क्या आएगा? भाई कल आएगा नया लेक्चर, नया चैप्टर, कल का वेट करिए। सर कितने बजे आएगा? मैंने कहा भाई टाइम चेंज नहीं होता है, जिस समय पे अभी खड़ा हूं, जिस चैनल पे अभी खड़ा हूं, कल भी यहीं पर, सेम टाइम सेम जगह। ठीक है, तो तैयार रहेंगे एक और जबरदस्त चैप्टर के साथ, टाइप 1 क्वेश्चन के साथ मिलने वाले हैं कल। तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।